Hello friends, तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं बॉडी माइंड के रिलेशनशिप के बारे में। ये हमारी psychology का बहुत ही इंपॉर्टेंट एक chapter है। जैसे कि सभी को पता है कि आजकल हमारा जो, अ, we can say, uh, mental health है और साइकोलॉजिकल इश्यूज हैं वो डे बाय डे बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं ना, ठीक है। आजकल आप देख रहे हो मीडिया पे बड़ा कुछ जो है दिखाया जा रहा है, बड़ा कुछ परोसा जा रहा है, इंटरनेट आ चुका है और आज का जो हमारा यूथ है, ख़ास तौर पे अगर हम आपकी बात करें, यूथ की बात करें, तो वो बहुत ही ज़्यादा मेंटली एंड फिजिकली थक चुका है, पक चुका है, अक चुका है। उसके ऊपर ना सिर्फ हमारा that is body का प्रेशर रहता है, अ, पाँच पाँच छः छः घंटे की क्लासेस, और उसके अलावा मानसिक प्रेशर रहता है कि पर्सनल लाइफ के अफेयर्स वगैरह, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, मार्केट के अंदर क्या आ रहा है और टीचर ने क्या कह दिया, फ्रेंड ने क्या कह दिया, मम्मी ने क्या कह दिया, ये सारा कुछ अल्टीमेटली आपको शाम तक जो है वो तोड़ के रख देता है। और आज का जो हमारा यूथ है वो क्या कंप्लेन कर रहा है कि मेरे बाल झड़ रहे हैं, मैं सुंदर नहीं हूँ, मेरी हाइट कम है। और ये सब कहाँ पे चलता है? ये सब आपका यहाँ पे चलता है, माइंड में चलता है, माइंड में, ठीक है। फिजिकली तो आप फिट हो, फिजिकली तो मैंने अनाटमी के कई सारे लेक्चर्स डाल दिए हैं, आपका हार्ट ऐसा है, आपका माइंड ऐसा है, आपका आईज ऐसे काम करती हैं, हमारी बोन्स ऐसे काम करती हैं, बट आप माइंड का और बॉडी का जो रिलेशनशिप है वो कैसे समझोगे, कैसे उसको जो है अपने वी कैन से अंडरस्टैंडिंग में लेके आओगे? तो आज का हमारा ये लेक्चर इसी दिलचस्प टॉपिक पे होने वाला है, तो इस वीडियो को एंड तक देखिए। I will promise, I promise that ये जो टॉपिक है आपका एंड तक आपको समझ आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स, बॉडी का माइंड के साथ एंड माइंड का बॉडी के साथ जबरदस्त रिलेशनशिप है, दोनों एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते। अरे याद करो वो घिसी पिटी सी हमारी जो वो क्लास में बोलते हैं ना, वो definition of mental health, physical health, या फिर जनरली जो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा हेल्थ की डेफिनेशन दी गई है, उसमें क्या बोला गया है, health is physical mental wellbeing of a person, spiritual, ये वो। बट आज का इंसान एसी में सो रहा है और बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी की बुक्स हैं, उसके पास आईफोन है, उसके पास एंड्रॉयड फ़ोन्स हैं, उसके पास स्टूडेंट के पास ख़ास तौर पे हर लग्जरी अवेलेबल है। कुछ स्टूडेंट्स इसको अफोर्ड नहीं कर पाते, but in the end of the day जैसे ही कॉलेज का आखिरी घंटा स्टार्ट होता है, स्टूडेंट की मानसिक और हमारी फिजिकल बॉडी चकनाचूर हो जाती है। थकावट से स्टूडेंट जो है वो भर जाता है, भर जाता है ना, मानते हो ना सभी ये बात, भर जाता है, ठीक है। उसी के ऊपर हमारा ये लेक्चर है, उसी के ऊपर जो है हमारा लेक्चर है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे effect of mind on the body के बारे में। हमारा जो मन, हमारा जो माइंड है, दैट इज हमारा माइंड, ठीक है जी, माइंड है हमारा, हमारी ईगो है, हमारी इड है, ठीक है, हमारा सुपर ईगो है, इसके अलावा हमारा एप्टीट्यूड है, ठीक है, हमारा जो एप्टीट्यूड है और हमारा जो एटीट्यूड है, इन सभी का हमारे फिजिकल बॉडी पे क्या फ़र्क पड़ता है। अगर मेरा माइंड सारा दिन यही सोचता रहेगा नेगेटिव आइडियाज़ के बारे में, तो उसके कारण क्या होने वाला है? नेगेटिव आइडियाज़ के कारण, नेगेटिव आइडियाज़ के कारण मेरे सीधा-सीधा नर्वस सिस्टम के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है जी, नर्वस सिस्टम के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा तो ऑब्वियस है एंडोक्राइन सिस्टम यानी कि हार्मोन्स के ऊपर असर पड़ेगा। तभी तो जो लोग चिंता करते हैं उनकी बॉडी में anxiety के कारण, स्ट्रेस के कारण कई सारे हार्मोन्स, जैसे कि नोट कीजिए कॉर्टिसोल जो है वो ज़्यादा बनता है, ठीक है, इसका असर सेक्स हार्मोन्स पे पड़ता है, ठीक है जी, सेक्स हार्मोन्स पे पड़ता है। अगर सारा दिन आप इन्हीं चक्रों के बारे में सोचते रहेंगे, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के बारे में सोचते रहेंगे, तो इन हार्मोन्स के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। पड़ता है कि नहीं पड़ता है? पड़ता है जी, पड़ता है, ठीक है। आप इसको मेडिकल सर्जिकल में भी पढ़ोगे कि इसका इफेक्ट पड़ता है, और इसका इफेक्ट जो है हमारे डाइजेस्टिव हार्मोन्स के ऊपर पड़ता है, ठीक है जी। हमने एक वर्ड बोला है एनाटॉमी में, दैट इज होमियोस्टेसिस, यानी कि हमारी बॉडी में होमियोस्टेसिस, ठीक है, हमारी बॉडी में कुछ भी होता है वो जो हमारा शरीर है उसके ऊपर असर डालता है, उसके ऊपर क्या करता है, असर डालता है। और हमारा जो होम है उसकी इंटरनल एनवायरनमेंट है बॉडी की, उसके ऊपर असर पड़ता है। तो इसमें फिजिकल और आप जो है हमारी मेंटल, उसको अलग नहीं कर सकते। अब तो ये बहुत ज़्यादा अखबारों में, मैगजीन में, इंटरनेट के ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च हो रही है, बहुत ज़्यादा पब्लिकेशंस आ रही हैं, बहुत ज़्यादा न्यूज़ आ रही हैं। आज का यूथ, आज का स्टूडेंट, आज का पर्सन जितना लग्जरी लाइफ में जी रहा है, उससे पहले हमने ये लाइफ ऐसे नहीं जी।
बट उतना ही मानसिक जो हमारा तनाव है, उतना ही जो anxiety है, वो डे बाय डे बढ़ती जा रही है। लोग एलईडी टीवी बाद में लेके आते हैं, पहले उसके रिमोट को लेके टेंशन में आ जाते हैं। गाड़ी बाद में लेके आते हैं, स्क्रैच के बारे में पहले डर जाते हैं, किश्तों के बारे में पहले डर जाते हैं। किसको दिखाने के लिए? लोगों को दिखाने के लिए। लोगों को कहाँ पे दिखाते हैं? माइंड में, कि अरे लोग क्या कहेंगे, इसके पास छोटी गाड़ी है, इसके पास गाड़ी ही नहीं है, ये कम सस्ते कपड़े पहनता है। ये सब कहाँ पे है? माइंड में है, माइंड में। अरे माइंड से याद आया, इस वर्ड को कौन भूल सकता है? परसेंटेज, सप्लीमेंट्री एग्जाम। ये भी तो एक अपने आप में हुआ है कि अगर नौकरी नहीं मिलेगी तो छोकरी नहीं मिलेगी, छोकरी नहीं मिलेगी तो शादी नहीं होगी, शादी नहीं होगी तो बच्चे नहीं होंगे, बच्चे नहीं होंगे। अरे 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 हम कहाँ पे जा रहे हैं, कहाँ पे जा रहे हैं? माइंड से सीधा फिजिकल बॉडी पे इफेक्ट पड़ता है। आप स्टूडेंट की जो हाइट है वो जब बोर्ड के एग्जाम शुरू होते हैं, जैसे कि एट्थ क्लास, हमारी ninth class, plus one, plus two, इसी के दौरान तो हाइट बढ़नी होती है, और इसी के दौरान आ जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम, इसी के दौरान आ जाते हैं बोर्ड के exam, percentage, government job, IAS, foreign का आइल्स का एग्जाम। ओ माय गॉड, हम सांस कब ले रहे हैं? सर भी सांस नहीं ले पा रहे। लाइफ इतनी बिजी हो रखी है कि माइंड के ऊपर बहुत जबरदस्त असर पड़ रहा है, बहुत जबरदस्त असर पड़ रहा है। हम बोल तो देते हैं सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, बट समझ नहीं पाते, समझ नहीं पाते। उसी तरह हमारी ईगो सेकंड नंबर पे, what is wrong what is right, ये समझ नहीं पाती। ये फैसला लें या वो फैसला लें, ये करें कि ना करें, अगर ऐसा हो तो वैसा हो, जे मेरी लाइफ में ऐसा हो जाए, अगर मेरी लाइफ में ऐसा हो जाए, अगर मगर में कई लोग जो हैं डूब चुके हैं, अगर मगर में कई लोग डूब चुके हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं what is wrong what is right जो है डिसाइड ना करने के कारण माइंड डिस्टर्ब रहता है। माइंड का सीधा असर nervous system, endocrine system, digestive system, और इसके अलावा हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या होगा, कैल्शियम अब्जॉर्ब नहीं होगी तो बोन्स में प्रॉब्लम आ सकती है, बैक पेन रहेगा anxiety के कारण। आजकल लोगों को अपने लाइफस्टाइल के कारण इतना बैक पेन नहीं है जितना फोन चलाने के कारण है। फोन मतलब स्ट्रेस, फोन मतलब स्ट्रेस। क्या बोलूं, क्या मैसेज टाइप करूं, क्या सच बोलूं, क्या झूठ बोलूं, वो ऑनलाइन है, वो ऑफलाइन है, वो फोन क्यों नहीं उठा रही, वो फोन क्यों नहीं उठा रहा, बहुत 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 हुआ पड़ा है। तो ये हमारा जो लेक्चर है स्टूडेंट्स, फोकस कर रहा है माइंड का बॉडी के ऊपर इफेक्ट। और बोलिए कौन सा सिस्टम पकड़ें? रेड कलर से पकड़ते हैं जी, चलो रेड कलर छोड़ो, अभी कौन कलर उठाए? सबसे पहले हार्ट के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा, यानी कि कार्डियोवास्कुलर, ओ हो हो, तो दिल का मामला है। यस, यहाँ पे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, बीपी के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। जैसे ही किसी ने कुछ नेगेटिव बोल दिया, हार्ट बीट ऊपर नीचे जा सकती है। ठीक है, मैडम ने बेइज्जती कर दी तो आसपास जो लड़कियां हैं वो क्या सोच रही हैं, बीपी कम बीपी ज़्यादा, मेरे को ऐसे कैसे बोल दिया, ऐसे कैसे बोल दिया, बीपी स्टूडेंट्स ने कैसे बोल दिया, उसने इंसल्ट कैसे कर दी, बीपी। उसके बाद है यहाँ पे हमारे हार्ट की एक्टिविटी, एक्टिविटी के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। बिजनेस की बात करें तो लोग जो हैं लॉकडाउन में काफ़ी अप एंड डाउन देख चुके हैं, काफ़ी सुसाइड के केसेस बढ़े हैं, काफ़ी जो है वीकनेस, काफ़ी physical problems लोगों में बढ़ी हैं, और मेंटल इलनेस का तो कहना ही क्या, मेंटल इलनेस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ी है, बहुत ज़्यादा बढ़ी है। ठीक है जी, जिसके कारण depression, anxiety, obsessive compulsive disorders बढ़े हैं लोगों में, बहुत कुछ जो है वो इंक्रीज हुआ है। बट हम कभी-कभी सोचते भी हैं भी हम भाग भी रहे हैं, आना भी है जाना भी है, तो जाना कहाँ है, जाना कहीं नहीं है। हमारी लाइफ का जो फिलॉसफी है, हमारी लाइफ का जो टारगेट है my dear students, घर पे बोल दो, अगर लंबा जीना है, सुखद जीना है, अच्छा जीना है, तो बैलेंस होना चाहिए, बैलेंस होना चाहिए यहाँ पे बैलेंस। तो माइग्रेन हो सकता है, नर्वस सिस्टम की बात करें, हेडेक हो सकता है, हेडेक, चश्मा लग सकता है विजन के मामले में, ब्रेन के पास आंखें लगी हुई हैं तो वहां पे चश्मा लग सकता है। अरे माइंड के कारण इतना कुछ हो रहा है। ठीक है जी, अच्छे अच्छे धार्मिक ग्रंथों में माइंड के ऊपर बहुत फोकस किया गया है, मेडिटेशन के अंदर फोकस किया गया है, योगा के अंदर फोकस किया गया है। क्यों? क्योंकि माइंड का बहुत ज्यादा इफेक्ट जो है बॉडी के ऊपर साफ साफ देखने को मिलता है। इसके अलावा मैं यहाँ पे बात करूं हमारे अनकॉन्शियस माइंड के बारे में हम कैसे बोल सकते हैं। स्टूडेंट्स जो हैं उनको पता है कि हमारा जो इंडिविजुअल है उसका एक माइंड है, ये वाला, और माइंड के अंदर ये ट्रायंगल फिट होता है। ठीक है, साइको एनालिसिस, टोपोग्राफी, तो ये है हमारा अनकॉन्शियस माइंड। इसमें आपकी इस लेक्चर से पहले सारी लाइफ पड़ी है, सारी लाइफ पड़ी है इसमें। आपने पिछली जो भी लाइफ देखी है, आपने जो है तरह तरह की दुनिया को देखा, तरह तरह के लोगों को आप मिले, तरह तरह के लाइफ में इवेंट्स को आपने एंजॉय भी किया और आप दुखी भी रहे, वो सब कुछ यहाँ पे पड़ा है। इसी से बना आपकी लाइफ में एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस बना जी। इसी की कारण बना आपकी लाइफ में लॉजिकल थिंकिंग भी। अच्छा, पहले तो मुझे कभी मैसेज नहीं किया, आज बहुत मैसेज आ रहे हैं मेरी फ्रेंड के, मेरे फ्रेंड के, ठीक है जी। लॉजिकल। इसके अलावा अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग यहां से बनती है माय डियर स्टूडेंट्स। हम जो हटके सोच लेते हैं, अलग सोच लेते हैं, वो हमारी पुरानी लाइफ का जो है एक्सपीरियंस है। हमने सीखा, अगर हमने ये सीखा कि ड्राइंग में सिंपल हट ऐसे बनती है, तो आज आप अनाटमी में कॉम्प्लेक्स डायग्राम भी बना रहे हो। क्या बना रहे हो? ब्रेन की, स्कल बोन्स की कॉम्प्लेक्स डायग्राम बना रहे हो। आपके जो अनकॉन्शियस माइंड में छुपे हुए विचार हैं, आइडियाज हैं, मैं कोई आस्था चैनल नहीं चला रहा, मैं कोई धार्मिक चैनल नहीं चला रहा, आपके जो अनकॉन्शियस माइंड में बहुत सारे विचार दबे पड़े हैं, रिप्रेस्ड फीलिंग्स हैं, या आपने किसी को कुछ बोल दिया, आप, आपने किसी को कुछ बोल दिया, किसी ने आपको कुछ बोल दिया, आपने लाइफ में कुछ अचीव नहीं किया, कोई लाइफ में प्रॉब्लम रहेगी, कोई किसी ने ये बोल दिया, वो बोल दिया, traffic jam, pollution, political system, Modi ji क्या कर रहे हैं, ये वो कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, और ये मनमोहन सिंह क्या कर रहे हैं, कांग्रेस बीजेपी, ये हमारी महंगाई वगैरह, मम्मी पापा, रिश्ते नाते, ओ माई गॉड, फैशन रह गया, फैशन रह गया लड़कियों का फैशन। तो इतना कुछ आपके अनकॉन्शियस माइंड में चलता ही रहता है, चलता ही रहता है, डे ड्रीमिंग में भी चलता रहता है, रात को ड्रीम्स में भी यही आता है, आपके ड्रीम्स में भी यही जो है तरह तरह के रूप बदल के आता है। मन दुखी है, अंदर से आप ऐसे चल रहे हो बोझ के कारण, तो बैड ड्रीम्स आते हैं, बैड ड्रीम्स, ठीक है जी, जिसके कारण लोगों की नींद टूटती है, जिसको बोला जाता है insomnia. insomnia. कितना कुछ सर ने बिना सोचे समझे बोल दिया, बिना जो है, अ, स्टॉपेज लगाए बोल दिया, चलते ही जा रहे हैं, चलते ही जा रहे हैं, चलते ही जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि माइंड जो है ये सच, सच में, अ, फिजिकल बॉडी के ऊपर जबरदस्त इफेक्ट जो है वो डालता है। यहाँ पे अनकॉन्शियस माइंड में बड़ा कुछ चलता रहता है, बट इसको तो हम कंट्रोल खास नहीं कर पाएंगे। बट यहां पे जो आपका सीएम है, कॉन्शियस माइंड, आपका चीफ मिनिस्टर, कॉन्शियस माइंड, इसको तो आप कंट्रोल कर सकते हैं ना, इसको तो आप कंट्रोल कर सकते हैं। कैसे? मैं अभी क्या सोच रहा हूं, मैं अभी क्या सोच रहा हूं यही सोच लूं, मैं अभी क्या सोच रहा हूं यही सोच लूं तो बहुत जिंदगी सेट हो जाए। कम ऑन वंस अगेन, मैं अगर ये सोच लूं कि मैं क्या सोच रहा हूं तो जिंदगी जो है वो बदल जाए। आज से अपनी सोच को कंट्रोल करना सीखिए, माइंड को कंट्रोल करना सीखिए। गीता की बुक के आगे, ठीक है जी, जो कृष्ण ने ऐसे घोड़ों को पकड़ा हुआ है वो माइंड ही है, वो हमारे नेगेटिव विचार ही हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, यही तो हैं वो घोड़े जिनको कृष्ण ने पकड़ रखा है। कृष्ण का मतलब इंटेलिजेंस, और इंटेलिजेंस जब इंसान ने यूज की है, क्या सही है क्या गलत है, मेरे को ये फैसला लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, ये काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये सब कुछ आपकी फिजिकल बॉडी पे इफेक्ट डालेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने साइड पे जो पिक दिखाई है, ये वन ऑफ द ग्रेटेस्ट हमारे ओलंपियंस हैं माइकल फेल्प्स। इनकी लाइफ, इनका पास्ट, अनकॉन्शियस माइंड पेरेंट्स की लड़ाई के कारण भरा पड़ा है, भरा पड़ा है। बहुत क्लेश इनके घर पे रहता था, बहुत इन्होंने जो है लाइफ में अप एंड डाउन देखे हैं। बट उसके अलावा, उसके बावजूद ये जो पर्सन है अपनी सोच के कारण, अपने माइंड के कारण स्विमिंग पूल में आखिरी टाइम तक जंप लगाने से पहले, जंप लगाने से पहले माय डियर स्टूडेंट्स ये हेडफोन नहीं उतारते, ये मीडिया की बातें नहीं सुनते। क्या आज आप जीतेंगे, क्या आज आप मेडल लेके आएंगे, बिल्कुल नहीं सुनते और अपने माइंड को कंट्रोल में रखते हैं, माइंड को कंट्रोल में रखते हैं। जितने भी धार्मिक ग्रंथ हैं माइंड को कंट्रोल करना सिखाते हैं, माइंड को कंट्रोल करना सिखाते हैं। मेडिकल साइंस क्या पढ़ा रही है? This is brain, neuron, synapse, spinal cord, spinal nerves, ऐसे काम करता है, वैसे काम करता है, एक्शन पोटेंशियल। बट इन्होंने तो बात ही ख़त्म कर दी। हम मन को शांत कर सकते हैं, हम बीपी कंट्रोल में कर सकते हैं, भूख कंट्रोल में कर सकते हैं और अपनी जो नेगेटिव आइडियाज़ हैं, बैड हैबिट्स हैं, उनको कंट्रोल करके फिजिकली फिट जो बॉडी है वो प्राप्त कर सकते हैं। यही हमारे लेक्चर का जो है मेन फंडा है। और यहाँ पे हमारा जो पर्सन है, इंडिविजुअल, psychology में एक इंडिविजुअल है, पता नहीं कौन है, अरे भाई साहब आप और मैं हूं और कोई नहीं है, ठीक है जी। psychology बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, इसको बस समझ लीजिए। फनी वे में हम लेक्चर ले रहे हैं। अनकॉन्शियस माइंड के हमारे जो रिप्रेस्ड फीलिंग्स हैं, छुपे हुए विचार, किसी ने आपको कुछ कह दिया, आपकी ज़िंदगी में कोई विचार, आपके मन में कोई पाप, कोई पुण्य आपने किया, कोई नेगेटिव विचार आपके माइंड में चल रहा है, कोई थॉट प्रोसेस चल रहा है, ठीक है, किसी का कुछ देना है आपने, कर्जा ले रखा है, माइंड, मन का, शांति का, प्यार का कर्जा, कुछ भी, वो रिप्रेस्ड फीलिंग्स, दबी हुई भावनाएं, छुपी हुई भावनाएं, लाइफ के फेलियर आपके मन में छुपे हुए हैं। कई बार ये फिजिकल रूप भी ले लेते हैं, यानी एक पर्सन के माइंड में क्या चल रहा है वो फिजिकली दिखाता है। क्लास में मैं पढ़ाता हूं तो बड़ा कॉमन सा प्रोसेस देखने को मिलता है, nail biting. ऐसे बच्चे पता नहीं क्या सोचते रहते हैं भी सर क्लास से जाएं तो उसको मैं जवाब दूं, ठीक है, चैट करूं, बड़ी तेज़ तेज़ टाइप करूं और जवाब दूं, फेलियर लाइफ के। और किसी को कुछ जवाब देना आपने, आपकी आत्मा यहाँ तक भरी पड़ी है, ठीक है, आप किसी को कुछ बोलना चाहते हो, चिल्ला चिल्ला के बोलना चाहते हो, वो यहाँ पे भरा पड़ा है। तो my dear students, यहाँ पे nail biting, hair plucking, ठीक है, nail biting, hair plucking, बालों को खींच खींच के तोड़ना, ठीक है, लोग अक्सर ये प्रॉब्लम्स करते हैं। क्लास में नेल बाइट नहीं कर सकते तो मुंह में मार्कर डाल लो, मुंह में पेन डाल लो, ऐसे बैठ जाओ, सोचते रहो पता नहीं क्या चल रहा है।
और सामने पड़ा है अच्छा खाना, अच्छे कपड़े, अच्छा रूम, एसी लगा हुआ है, हर सुविधा है, बट माइंड है कि पता नहीं कहाँ जा रहा है। ईगो है, ये फैसला नहीं कर पा रही, judgement, what is wrong what is right, तो बॉडी के ऊपर असर पड़ता है। इड कह रहा है कि माई प्लेजर, अभी कर दे, अभी कर दे, पता नहीं जिंदगी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, मौज कर ले, बा बेटे मौज कर दी, ठीक है, प्लेजर के ऊपर फोकस कर रहा है। ज़्यादा ही आनंद लेंगे तो भी बॉडी में प्रॉब्लम आ जाती है, थकावट आ जाती है, थक जाते हैं, पढ़ाई में मन नहीं लगता। मन तो मौज मस्ती के लिए कहता है, जो इड एनर्जी है वो कहती है बस खेल ले, सो ले, आज संडे है, आज मंडे है, अरे एक तारीख से पक्का वेट लॉस करूंगा, एक तारीख से पक्का ड्राइविंग सीखूंगा, एक तारीख से पक्का ये करूंगा, बड़ा कुछ एक तारीख से चल रहा है इंडिया का, दुनिया का। तो यहाँ पे इड जो है हावी हो चुकी है और माइंड का बॉडी पे असर दिखता है। सुस्तपन, लेजीनेस और काम की टाल मटोल, टाल मटोल को बोलते हैं एक्रेजिया, एक्रेजिया, ठीक है। नोट्स तो आपको मिल जाएंगे, नोट्स तो आपको मिल जाएंगे, बट लेक्चर जो है दिलचस्प होना चाहिए। हम बना रहे हैं इसको मिलके दिलचस्प। सुपर ईगो पे आ रहे हैं, सुपर ईगो के कारण कुछ लोग ज़्यादा ही ओवर डिसिप्लिन हो जाते हैं। मैंने बता दिया लाइफ का मतलब बैलेंस, लाइफ का मतलब बैलेंस। डिसिप्लिन हो जाते हैं जी, डिसिप्लिन, डिसिप्लिन, ऐसे खड़े हो जाओ, वैसे खड़े हो जाओ, क्लास में सीधा बैठना है, इतने बजे आना है, इतने बजे जाना है। जब हम पढ़ते थे तो हाँ, मैं इतने बजे क्लास में आ जाती थी, मेरे ये टीचर ऐसे बोलते थे, वैसे बोलते थे, अभी तक तो आपने डिसिप्लिन देखा ही कहाँ है। तो ये क्लासेस में बड़ा कॉमन सा चलता है जो ये बात है, ठीक है। अरे सबको बैलेंस चाहिए, सबको मौज मस्ती चाहिए, सबको फनी लेक्चर्स चाहिए, सबको जो है अट्रैक्टिव वे ऑफ टीचिंग चाहिए। सुपर ईगो ज़्यादा ही डिसिप्लिन के कारण पर्सन अपनी बॉडी को स्ट्रेस में ले जाता है। टाइम पे पहुंचना, टाइम के जो है अपने टास्क को पूरा करना, ठीक है, ये आपको सक्सेसफुल बनाता है, बट कहीं ना कहीं फिजिकली आपको एग्जॉस्ट कर देता है। आप अपनी फैमिली को टाइम नहीं दे पाते, आप सोसाइटी को टाइम नहीं दे पाते, सबसे बड़ी बात आप खुद को टाइम नहीं दे पाते, ठीक है। खुद को जो है टाइम नहीं दे पाने के कारण insomnia, indigestion, body pain, cervical pain, neck pain, headache, low vision, ऊंचा सुनाई देने की क्षमता, ऊपर से जो है ये external factors, pollution, water pollution, air pollution, noise pollution, economics और पॉलिटिकल सिस्टम, रिलीजियस सिस्टम, हमारा समाज के ताम झाम, ये इंसान को कर देते हैं। शाम तक इंसान सोचता है मैं धरती पे आया ही क्यों, मैं क्यों आया हूँ यहाँ पे, क्यों आया हूँ। अब तो लोग ये केस कर रहे हैं कि आपने मेरे को जन्म क्यों दिया, ठीक है, यानी जन्म क्यों दिया। अरे भाई गॉड नोज, गॉड नोज इंसान कहाँ जा रहा है, गॉड नोज। पहले था कि चीज़ें नहीं थी, हमारे पास मटेरियल नहीं था, और आज का इंसान मटेरियल में ही जो है वो डूबता जा रहा है, डूबता जा रहा है। आज के इंसान को लगातार मोटिवेशन चाहिए, आज के इंसान को लगातार जो है वो अपने आप को मोटिवेट करने के लिए, पुश करने के लिए वो चाहिए, जिसकी तलाश में लोग जो हैं लव अफेयर्स चला रहे हैं। कोई समझने वाला चाहिए, कोई अंडरस्टैंडिंग वाला चाहिए। सब कुछ यहाँ पे पड़ा है students, everything is mind, everything is mind. और टेंशन जो है ये पर्सन में कई बार नेगेटिव विचारों को भी जन्म देती है। टेंशन जो है नेगेटिव विचारों को भी जन्म दे रही है, जैसे कि एंगर, गुस्से से भर जाना, चिल्ला के बात करना, बड़ी जल्दी आपा खो बैठना, गुस्से से चिल्लाना, जेलसी, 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 ईर्खा करना, किसी से जलना, जलन हो रही है, मुकाबला नहीं कर सकता, माइंड कमज़ोर है तो जेलसी कर रहा है, उसकी बुराई कर रहा है, उसका करैक्टर उछाला जा रहा है, उसके इतने बॉयफ्रेंड, उसके इतने गर्लफ्रेंड, वो ऐसा, ये ऐसा, यही बोला जा रहा है, क्योंकि मुकाबले में तो आप कहीं है ही नहीं है, माइंड आपका कमज़ोर है, आप नेगेटिव विचारों से घिरे पड़े हैं। तीन चार दोस्त आसपास बैठ जाते हैं जो नेगेटिव विचारों से और भर देते हैं, आपको पुश देते रहते हैं, एंड में आप रह जाते हो अकेले, जिसके कारण ये सारा माइंड का असर आपकी बॉडी पे, फिजिकली ऐसे बैठना, थकावट सी महसूस करना और टूटे टूटे से रहना, खालीपन फील करना, आइसोलेशन फील करना, ये सब कॉमन है, ये सब कॉमन है। hypersomnia हो सकता है, एक को तो नींद ही नहीं आती, एक को नींद जाती ही नहीं है, इसको आती नहीं है, इसको जाती नहीं है, ठीक है जी। हीरोपंती, hypersomnia, hypersomnia जी, ज़्यादा सोना। anorexia, भूख नहीं लगती, ठीक है, मुझे नींद ना आए, मुझे चैन ना आए, ठीक है, कोई जाए जरा ढूंढ के लाए, ना जाने कहाँ मेरा दिल खो गया। दिल दुल हमारा कार्डियोवास्कुलर सिस्टम होता है और माइंड होता है हमारा दिल, यहाँ पे मन, मन, ठीक है, मेरा मन क्यों तुझे चाहे, क्यों तुझे चाहे, क्यों किसी को चाहे, अपने आप को चाहे। सबसे पहले माइंड को अपने आप को प्यार करना आना चाहिए, अपनी फिजिकल बॉडी, मेंटल बॉडी के ऊपर फोकस करना आना चाहिए, तभी जो है माइंड पॉजिटिविटी से भरेगा, माइंड को गुड नींद आएगी, माइंड को, दिल को हमारे अच्छी भूख लगेगी, अच्छी एक्सरसाइज होगी, बैलेंस लाइफ के कारण हम पैसे के पीछे नहीं भागेंगे, ठीक है। और हम सब ने यहाँ से एक दिन जाना है, बैलेंस के साथ ही जाएंगे तो आप आने वाली जनरेशन को एक नई एग्जाम्पल दे के जाएंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे मैक्सिमम इमेजेस डाल के साथ साथ जो है सारी फीलिंग्स को समझा। यहाँ पे नोट्स तो आपको डिस्क्रिप्शन में ये मिल ही जाने हैं, नोट्स तो डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाने हैं, और साथ साथ आपने नोट्स को समझा भी। और sweating है, बीपी है, indigestion है, insomnia है, ठीक है जी, और हमारे हार्मोनल इम्बैलेंस है, ठीक है, जल्द छोटी उम्र में ही जो है पीरियड्स की प्रॉब्लम, छोटी उम्र में ही बालों का झड़ना, एलोपेशिया और पिंपल्स की प्रॉब्लम, ऑयली स्किन और हाइट ना बढ़ना, हाइट बहुत ज़्यादा हो जाना, ये सब कुछ अर्ली स्टेज में माइंड में है। मेरे कुछ स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर बेबीज़ को क्या स्ट्रेस हो सकता है? अरे बेबीज़ को सर्वाइवल का स्ट्रेस है, फिजियोलॉजिकल स्ट्रेस है कि गर्मी लग रही है, सर्दी लग रही है, अनकंफर्टेबल पोजीशन में पड़े हैं, गीले में पड़े हैं, सुसु कर रखा है बीच में, और भूख लग रही है, कोई प्यार नहीं दे रहा, जेलसी कर रहे हैं कि दूसरे को प्यार क्यों मिल रहा है। ह्यूमन बीइंग जब तक, जब पहली सांस लेता है उसी दिन से माइंड जो है सिगमंड फ्रायड के अकॉर्डिंग रेडी हो जाता है, सिगमंड फ्रायड से के अकॉर्डिंग रेडी हो जाता है, ठीक है जी। तो ये था हमारा माइंड। अब हम बात करेंगे हमारे शरीर का, बॉडी का माइंड के ऊपर इफेक्ट। तो कहीं ना जाइए, एंड तक बने रहिए, ये लेक्चर आपके लिए आपके द्वारा जो है दिलचस्प होने वाला है। So stay with us. All right, तो हमने माइंड का बॉडी के ऊपर क्या इफेक्ट है वो डिस्कस किया। अब हम बॉडी का, मेरे फिजिकल बॉडी का मेरे माइंड के ऊपर क्या इफेक्ट है उसको डिस्कस करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे राइट साइड पे Physical fatigue जो है वो हमारी कंसंट्रेशन, ध्यान को भंग कर सकती है, ठीक है। जो स्टूडेंट्स आखिरी पंद्रह दिनों में दे क्रैमिंग पे क्रैमिंग, दे क्रैमिंग पे क्रैमिंग, रट्टा मार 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 रट्टा मार, तो उसमें बिलीव करते हैं कंसंट्रेशन डाउन चली जाती है। लाइफ के कई पंगे और भी हैं, ठीक है, पर्सनल लाइफ है, फैमिली लाइफ है, उसके ऊपर फोकस करना होता है। अपनी जो है रोज़मर्रा की हैबिट्स हैं, आपके जो पैशन है, आपकी जो शौक़ हैं, ठीक है, आपकी जो हॉबीज़ हैं, उनको फ-, जो है पूरा करना होता है। और कंफर्ट भी तो चाहिए भाई साहब, ठीक है, और प्लेजर भी चाहिए, रिस्पेक्ट भी चाहिए, रिस्पेक्ट और प्यार भी चाहिए, सभी मेरे से अच्छे से पेश आएँ और मैं अमीर भी हो जाऊँ। तो इतनी कंसंट्रेशन, इतना ध्यान हर जगह, हर तरफ, दुनिया में, चीज़ों में, सब्सटेंसेस में, मटेरियल में, मनी में, इकोनॉमिक्स में, पॉलिटिक्स में, एंटरटेनमेंट में, हर जगह आपका ध्यान है। तो इतनी ज़्यादा जो भाग दौड़ इंसान कर रहा है, सारा दिन खप रहा है, ओवर the limit जो है टाइम दे रहा है हर चीज़ में, एंटरटेनमेंट में, पढ़ने बैठता है तो पढ़ता ही जा रहा है, थक जाता है, आंखें हैं, सिलरी मसल्स हैं, थक जाएंगे, सिलरी मसल्स थक जाएंगे फोकस करके, चश्मा लग जाएगा और सारा दिन पढ़ते पढ़ते हेडेक होना लग जाएगा।
हेडेक, insomnia, hypersomnia, नींद ज़्यादा आएगी। बट इसका असर कहाँ पड़ेगा? वो पड़ेगा थकावट के रूप में। फिर पर्सन देखते देखते ऐसे डिजीनेस और सो गया, और सो गया हमारा जो है ये मस्तराम, ये सो गया, ये सो गया। उसके बाद है जी, अगर किसी को भगवान ना करे Hyperthyroidism है, यानी T three T four hormones ज़्यादा बनते हैं। मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि अगर आपने थायराइड का हमारा लेक्चर नहीं देखा है तो आपको देखना चाहिए। टी थ्री टी फोर बढ़ गए, ट्राईआइडोथायरोनाइन, अरे बाढ़ में गया ट्राईआइडोथायरोनाइन बायरोनाइन, हमारे बच्चे का, हमारे इंडिविजुअल का यहाँ पे थायराइड बढ़ गया स्ट्रेस के कारण, जीन्स के कारण, एनवायरनमेंट के कारण और बॉडी की डिमांड के कारण। कई बार तो पता ही नहीं चलता भी क्यों बढ़ रहा है, बट इसका जो है सीधा सीधा असर mansik sehat पे पड़ता है। अगर किसी के थायराइड में प्रॉब्लम है तो उसकी जो रेस्टलेसनेस है, उसको नींद नहीं आती जल्दी जल्दी, इंसो-, जो है insomnia हो सकता है, मेंटल एक्टिविटीज़ जो है डिस्टर्ब होने लग जाएंगी, बड़ी जल्दी इरिटेट रहने लग जाएगा हमारा पर्सन, इरिटेट, ठीक है, चिड़चिड़ापन, थोड़ा सा किसी ने कुछ कह दिया, नेगेटिविटी, मोटापे के बारे में बोल दिया, किसी ने मजाक उड़ा दिया भी तू तो बहुत पतला है, तू तो बहुत मोटा है, तो नेगेटिव जो है माइंड में असर आना शुरू हो जाएगा, बाल सफ़ेद होने शुरू हो जाएंगे स्ट्रेस के कारण, ठीक है जी। और लड़कियों में हिर्सुटिज्म की प्रॉब्लम आ सकती है, दाढ़ी मूछें दिखना, यानी फेशियल हेयर्स की ग्रोथ जो है वो दिख सकती है। ओवर एक्साइटमेंट, छोटी छोटी बातों को लेके ज़्यादा ही मेनियक हो सकता है, ज़्यादा ही एक्साइटमेंट में आ सकता है अगर T three T four hormones बढ़ जाते हैं। तो ये सारा बॉडी के कारण है। अगर ये हार्मोन्स कम हो जाएं, बढ़ जाएं, टी थ्री टी फोर ये बदमाश हार्मोन्स हैं, किसी भी सेल में जाके उसके मेटाबॉलिज्म को इफेक्ट कर सकते हैं, हाइट कम या ज़्यादा करवा सकते हैं, एक्साइटमेंट न्यूरॉन्स के अंदर ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के ऊपर इफेक्ट डाल सकते हैं। इसके अलावा ये हमारी जो, uh, we can say pregnancy है, उस दौरान कंजेनिटल प्रॉब्लम्स भी कर सकते हैं, ठीक है। अब जिस पर्सन को, बेचारे को जन्म से ही बीमारियां हो चुकी हैं कंजेनिटल, वो कैसे अच्छी लाइफ जिएगा? वो कैसे अपने मन को समझा ले कि मेरे, अ, क्लेफ्ट लिप है, क्लेफ्ट पैलेट है और मेरी सर्जरी होनी है, ठीक है। बच्चा भाग नहीं सकता कि उसके दिल में छोटा सा होल है, ठीक है जी, अ, we can say cardiovascular problems हैं, तो खेल नहीं पा रहा तो माइंड के ऊपर असर पड़ेगा। कर सकते हैं एक ऐसा इंडिविजुअल जिसका कोई कसूर नहीं है, बट फिफ्थ और सिक्स्थ क्लास से ज़्यादा पढ़ ही नहीं पा रहा, उसका मन नहीं लग रहा पढ़ने में, ऑटिज्म को हम कैसे इग्नोर कर सकते हैं? तो बॉडी का माइंड के ऊपर असर पड़ता ही पड़ता है। इसके अलावा अगर हमारा जो पर्सन है वो anxiety, बहुत चिंता मनी है, ठीक है, टेस्ट है दस दिन के बाद और ये क्लास की लड़की पढ़ रही है बीस दिन पहले कि टेस्ट होगा ही होगा, और नींद नहीं ले रही, किसी को रेस में लगी है परसेंटेज लेने के लिए, मैम मेरे आधा नंबर कम क्यों आ गया, मैम आधा नंबर कम क्यों आ गया। लड़के जो ये लेक्चर सुन रहे हैं वो कहेंगे शुक्र मना हम पास हो गए, तू आधे के लिए रो रही है। ठीक है, तो यहाँ पे anxiety जो है वो हमारी पर्सनैलिटी depression तक जा सकती है, काम खराब कर सकती है। ओसीडी यानी बार बार चीज़ें चेक करना, बार बार काउंट करना, ठीक है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, ज़्यादा ही साफ सुथरी जगह पे बैठना, बॉडी हाइजीन पे फोकस करना, ये सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। ये सारी प्रॉब्लम्स जो हैं आ सकती हैं। और हद तो तब हो जाएगी जब इनके कारण पर्सन को my dear students mania, depression, ठीक है, मेनिया, depression और आज का यूथ इन सभी प्रॉब्लम्स के कारण, मन कमजोर होने के कारण, हैबिट्स बैड होने के कारण, कंपनी बैड होने के कारण, टारगेट की कमी होने के कारण, ज्ञान की कमी होने के कारण, रट्टा मारने के कारण, पुअर टीचिंग सिस्टम के कारण, पुअर पॉलिटिकल सिस्टम के कारण, poverty, lack of sources, unemployment और फॉरेन जाने की चाह में वहां जाके छोटे-छोटे जॉब करना, इस सभी इच्छाओं में वो अल्टीमेटली दब जाता है depression में और चला जाता है ड्रग एडिक्शन की तरफ। अरे किसका दिल करता है कि वो नशेड़ी कहलाए, ड्रग एडिक्ट कहलाए, बेवड़ा कहलाए, बट मजबूरी कह देता है, मजबूरी डिफेंस मैकेनिज्म है। अरे उठो, लड़ो, आगे बढ़ो, स्ट्रगल करो, यही तो लाइफ है, यही तो आपकी बॉडी को दिखाएगी कि आपने फिट रहना है। और जैसी बॉडी वैसा माइंड, जैसा माइंड वैसी बॉडी, तो सक्सेस आपका होगा, आज नहीं कल सुबह होगी और लाइफ आगे बढ़ेगी। नहीं तो एक बार ये प्रोसेस जिसका नाम है लाइफ, ये मिला है, दोबारा नहीं मिलेगा। आप अच्छे थे बुरे थे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। लोग बोलते हैं कि मेरे मरने के बाद सबको फर्क पड़ेगा, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये आपके किसमें है, माइंड में है कि ऐसा हो जाएगा, दुनिया रुक जाएगी, वैसा हो जाएगा। कुछ भी जो है वो यहाँ पे रुकता नहीं है, कुछ भी है जो है यहाँ पे रुकता नहीं है। ब्लड वाला सिस्टम की बात करें तो अनीमिया, खून की कमी, फीमेल्स को पीरियड्स की प्रॉब्लम के कारण, मेंस्ट्रुअल साइकिल के कारण एचबी जो है उनका अक्सर कम रहता है। ऑक्सीजन ब्रेन तक पहुंचेगी नहीं तो थकावट, लैक ऑफ कंसंट्रेशन, जल्दी थक जाना, ठीक है, बॉडी पेन, हेडेक, विजन कमजोर होना, ये सारे उसके सिम्टम्स ही सिम्टम्स हैं जो कि साफ-साफ दिखाते हैं कि person is not physically fit. Body का माइंड के ऊपर, माइंड का बॉडी के ऊपर। motivational videos सुनते रहिए, दूसरे चैनल्स की सुनते रहिए, साइकोलॉजिकल लेक्चर हमारे लगाइए, साथ में सिलेबस कीजिए, फनी के साथ साथ एग्जाम्पल्स के साथ साथ psychology टिप्स पे कर देंगे। टिप्स पे आप फंडामेंटल में लिखते हो provide psychological support to the patient, देनी है सपोर्ट, देनी है मेंटल हेल्थ सपोर्ट, बट खुद भी तो अडॉप्ट करनी है। खुद आपका मन भी तो ऐसे लोहे की तरह मजबूत होना चाहिए, खुद भी तो आपको जो है बहुत कुछ आना चाहिए समझ में कि ज़िंदगी जीने का नाम है, ज़िंदगी मरने का नाम नहीं है। हमने वैसे ही ख़त्म हो जाना है, तो क्यों रोज़ रोज़ यहाँ पे मरने की बात करना, क्यों टेस्ट से डरना, क्यों सप्ली से डरना, क्यों एग्जामिनेशन से डरना, क्यों मैरिज से डरना, डिवोर्स से डरना, कोई क्यों इंसल्ट से डरना। आने दो इंसल्ट, आने दो फेलियर, आने दो, कोई बात नहीं, आज नहीं कल मैं सक्सेसफुल होंगी। ये एटीट्यूड आप रखेंगे तो आगे बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। इसके अलावा हमारी न्यूट्रिशन को हम कैसे बोल सकते हैं, जंक फूड अवॉइड कीजिए, जंक फूड, ठीक है। जब एक्टिवा नया होता है, गाड़ी नई होती है, तो उबड़ खाबड़ सड़क पे बाउंस बैक नहीं करती है ऐसे, ठीक है। और उसी तरह आप अभी यंग एज में हो तो आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम जो भी अंदर डालते हो हजम कर लेता है, डाइजेस्ट कर लेता है। बट एक दिन एज बढ़ेगी, heart problem, digestion problems, liver problem, kidney problem आएंगी ही आएंगी। तब क्या कहोगे कि मैंने बहुत सारे मोमोज खा लिए, तब क्या कहोगे बहुत नूडल्स खा लिए, बहुत मैदा वाली जो चीज़ें हैं वो खाई हैं, ठीक है ना, रिफाइंड फ्लोर खाया मैंने और एक्सरसाइज नहीं की, smoking, alcoholism, lack of exercise, stress, नमक का इंटेक ज़्यादा, ये महंगा पड़ने वाला भाई, ये बात महंगी पड़ने वाली है। और ये कर सकती है आपको मेंटल के साथ साथ physical problems, physical problems जो हैं यहाँ पे हो सकती हैं। सो आई होप कि आपको माइंड का बॉडी के साथ, बॉडी का माइंड के साथ जो रिलेशनशिप है वो समझ आ गया होगा, क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। आप सुस्ती वाला लेक्चर भूल जाइए, साइकोलॉजिकल लेक्चर यहां लगाइए विद इमेजेस, आपको जो है विद नोट्स ये लेक्चर मिलने वाले हैं। इन डिस्क्रिप्शन आपको जो हमारी पीडीएफ है वो मिल जाएगी, डाउनलोड कीजिए, साथ साथ देखिए, शेयर कीजिए और अपने मैक्सिमम लाइफ को इम्प्रूव कीजिए। परसेंटेज तो आ ही जानी है, इम्प्रूव करो अपने आप को, इम्प्रूव, मेंटली स्ट्रांग हो जाओ। जो लाइफ में आए हम झेल जाएंगे, जो लाइफ में आए हम झेल जाएंगे, ऐसा एटीट्यूड रखो। फिर देखो आपकी बॉडी एंड माइंड बैलेंस की तरफ कैसे जाते हैं। So once again, thank you for watching this video. Stay motivated, keep rocking, keep rocking and keep rocking.